bjp ने लोकसभा चुनाव के लिए अपनी पहली सूची जारी कर दी है, जिसमें प्रदेश के भी 16 प्रत्याशियों के नामों की घोषणा हुई है। और इसी कड़ी में bjp ने Jaipur शहर से एक बार फिर मौजूदा सांसद रामचरण बोहरा पर विश्वास जताया है। तो वहीं टिकट मिलने के बाद रामचरण बोहरा चुनावी समर के पहले दिन काफी एक्टिव नजर आए। इस दौरान उन्होंने आला नेताओं और अपने कार्यकर्ताओं से मुलाकात भी की और इसी को लेकर सांसद रामचरण बोहरा ने की A1TV से खास बातचीत।
bjp ने लोकसभा चुनाव में अपने एक सौ चौरासी प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। वहीं Rajasthan से 16 प्रत्याशियों को कई चुनाव के लिए घोषित कर दिया गया है। वहीं bjp के लिए Jaipur शहर से मौजूदा सांसद रामचरण बोहरा को फिर से प्रत्याशी बनाया गया है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सांसद रामचरण बोहरा, हम उनसे बात करेंगे। सर, पार्टी ने एक बार फिर से आप पर विश्वास जताया है, किस प्रकार से मानते हैं कि अब कितना खरे उतरेंगे और किस प्रकार की इन समीकरणों लेकर आप जीत कराएंगे?
मैं राष्ट्रीय नेतृत्व, प्रदेश नेतृत्व को बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहता हूं, जिन्होंने मेरे पर विश्वास व्यक्त किया है। पिछले कार्यकाल में जिस तरह से जनता के साथ, कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर मैंने काम करने की कोशिश की है, आज उसी का नतीजा है कि कार्यकर्ताओं ने अपने दम पर मेरे लिए कहकर और राष्ट्रीय नेतृत्व को भी कहा है और प्रदेश नेतृत्व को भी कहा है, और प्रदेश नेतृत्व और राष्ट्रीय नेतृत्व दोनों ने मिलकर मेरे पर विश्वास व्यक्त किया है। मैं इस विश्वास पर खरा उतरने की पूरी कोशिश करूंगा और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई modi जी के नेतृत्व में पुनः भारत में सरकार बने, एक स्थायी सरकार बने, मजबूत सरकार बने, देश की सुरक्षा चाहे आंतरिक हो चाहे बाह्य सुरक्षा हो, देश की अर्थव्यवस्था अच्छी तरह बने। और मुझे कहते हुए इस मौके पर बहुत खुशी है कि
बोहरा जी, पिछली बार आप बड़े अंतराल से जीते, काफी बड़े मार्जिन से आप जीत कर आए, लेकिन अब स्थितियां बदल गई। उस वक्त प्रदेश में bjp की सरकार थी और Jaipur शहर के आठ के आठ विधायक bjp के थे, लेकिन अब प्रदेश में congress की सरकार है। Jaipur शहर से माना जाता है कि शहर जो वोट बैंक होता है, शहरी वोट बैंक, वो bjp के होता है, लेकिन वर्तमान में यहाँ पर पांच विधायक congress के हैं और तीन विधायक bjp के, मतलब शहरी वोट बैंक जो है आपसे छिटक गया था विधानसभा चुनाव में। इस चुनाव में आप किस तरीके से देख रहे हैं, अगर वही रूख मतदाता का रहा तो आपके लिए भारी पड़ सकता है, इसका क्या उपाय है आपके पास?
देखिए, जो हमारा किसान वोट बैंक है, जो हमारा युवा बैंक वोट बैंक है, उन्होंने उनको एक लुभावने वादे करके राहुल गांधी जी ने, यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री Ashok Gaholt जी ने जिस तरह का एक भ्रम में जनता को डाला है कि तुम्हारे किसानों को कहा कि आपके संपूर्ण कर्जे माफ होंगे, युवाओं को कहा कि हम बेरोजगारी बता देंगे, और अनेक प्रकार की घोषणाएं उन्होंने एक चुनावी झूठ बोलकर चुनाव में, और उन्होंने एक जनता को लुभाने का काम किया। जनता ने उस लुभावने वादों में आई और आज उसी की वजह है कि उनकी सरकार बनी। वो निन्यानवे सीटें आई थी, एक सर, एक सीट बाद में सरकार थी, इसलिए वो एक सीट उनकी वापस भी आई है। मैं समझता हूँ कि आज किसानों में जो कर्जे माफ करने की घोषणा, संपूर्ण कर्जे माफ करने की घोषणा की थी, वो फिर वो बाद में थोड़े दिन बाद में दो लाख रुपये आ गया।
उसके बाद में अब
लेकिन आपकी सीट पर शहरी मतदाता ज़्यादा, किसान कम है सर।
मेरी सीट पर 33 मेरे ग्रामीण सीटें भी लगती है और जो ग्रामीण सीट का, ग्रामीण क्षेत्र का हवा शहर में भी आती है। युवा मेरे इस संसदीय क्षेत्र में आपने देखा होगा, बार बार टीवी पर इस पे आता रहता है कि Jaipur शहर में सबसे ज़्यादा युवा है। तो युवाओं को जिस प्रकार का बेरोजगारी भत्ता देने का जो उन्होंने प्रलोभन दिया, आज आज तक किसी युवा को मेरे मेरे को लगता है कि बेरोजगार भत्ता मिला नहीं है। और उस वादे की वादा खिलाफी congress गवर्नमेंट ने की है, उसका परिणाम इसे लोकसभा चुनाव में उनको भुगतना पड़ेगा।
सर आपकी क्या?
और जिस तरह से माननीय प्रधानमंत्री जी ने देश की सुरक्षा के लिए पुलवामा की घटना हम सबके सामने है, आज पूरे विश्व में प्रधानमंत्री के साथ पूरे देश प्रधानमंत्री के साथ खड़े हैं, चाहे वो चाइना हो, चाहे फ्रांस हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।